दोस्तों, रशिया जो कि फॉर्मली यू एस एस आर था और यू एस ए के बीच कॉन्फ्लिक्ट का इतिहास बहुत पुराना है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय ही ये दोनों देश एक दूसरे से कम्पीट करते चले आए हैं। जो कॉन्फ्लिक्ट सिर्फ आइडियोलॉजी पे बेस्ड था, धीरे धीरे दूसरे डोमेन्स में फैलता चला गया और इसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट डिफेंस सेक्टर में दिखा। दोनों देशों ने एक दूसरे की मिलिट्री को सुपरसीड करने के लिए कई टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स किए, जिससे वॉर के थ्रेट्स कम होने की जगह और बढ़ते चले गए। इनकी टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स में आई सी बी एम्स या इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स का डेवलपमेंट होना दोनों देशों के लिए एक टर्निंग पॉइंट बना। दोस्तों, आई सी बी एम्स ऐसी मिसाइल की कैटेगरी है जिनका मिनिमम रेंज पचपन सौ किलोमीटर होता है, जिसकी वजह से वो एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट तक स्ट्राइक कर सकती हैं। आई सी बी एम्स अपर एटमॉस्फेयर में ट्रैवल करते हुए ग्रेविटी की मदद से अपने टारगेट पे स्ट्राइक करती हैं। इन्हीं कारणों से इनका नाम इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल रखा गया है। दोस्तों, वर्ल्ड वॉर की पहली I C B M missile अठासी सौ किलोमीटर के रेंज तक स्ट्राइक करने वाली आर सेवन सेम्योरका थी। इसका डेवलपमेंट यू एस एस आर ने नाइनटीन फिफ्टी सेवन में किया था और इन्हें नाइनटीन सिक्सटी टू तक फुली डेवलप भी कर लिया था। यू एस ए ने इसके ऑपोजिट एटलस प्रोग्राम के तहत I C B M Atlas nineteen fifty nine में डेवलप किया। इस मिसाइल की रेंज चौदह हज़ार किलोमीटर थी। इन मिसाइल्स का डिज़ाइन प्राइमरीली न्यूक्लियर वॉरहेड्स को फार ऑफ डिस्टेंसेस तक प्रिसाइजली डिलीवर करने के लिए किया गया था। यदि करंट सिनेरियो की बात करें तो हाल ही में रशिया के डिफेंस मिनिस्टर सर्गेई शोइगु ने स्टेटमेंट जारी करते हुए कहा है कि रशिया एक new I C B M Sarmat की टेस्ट फ्लाइट्स इसी साल के अंत तक शुरू करने के प्रयास में है और इन्हें ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक प्रॉपरली इंडक्ट कर लिया जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम रशिया के इसी लेटेस्ट I C B M Sarmat के बारे में जानेंगे और साथ ही यू एस ए के हाइपरसोनिक मिसाइल्स पे भी चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आदर्श और स्वागत है आपका study I Q में। दोस्तों, सरमट मिसाइल एक Russian under development I C B M है। ये उन छह स्ट्रैटेजिक वेपन्स में से एक है जिन्हें ट्वेंटी एटीन में रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने रिवील किया था। अठारह हज़ार किलोमीटर की रेंज के साथ ये मिसाइल इस दुनिया की किसी भी कोने में दस टन से ज़्यादा पेलोड डिलीवर करने में सक्षम है। इस मिसाइल का डेवलपमेंट दो हज़ार नौ से ही शुरू हो गया था। रशिया के ही वोएवोडा मिसाइल को रिप्लेस करते हुए दो सौ आठ पॉइंट एक टन भारी सरमट वर्ल्ड की हैवीएस्ट स्ट्रेटेजिक मिसाइल बन जाएगी। सरमट से रशिया अपने ageing S S eighteen Satan missile को रिप्लेस करने की तैयारी में है। R S twenty eight Sarmat previous I C B Ms के कंपैरिजन में ग्रेटर लोड कैपेसिटी, रेंज और स्पीड प्रोवाइड करती है। इसकी लोड कैपेसिटी की बड़ी खासियत ये है कि ये दस से पंद्रह M I R V carry कर सकती है।
दोस्तों, एम I R V एक multiple independently targetable reentry vehicle होता है जो एक साथ कई वॉरहेड्स कैरी करते हुए एटमॉस्फेयर के बाहर से मल्टीपल टारगेट्स पे एम कर सकता है। इस मिसाइल की मदद से रशिया हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल्स भी लॉन्च कर सकेगा, जो अपने हाई स्पीड और बेटर कंट्रोल की वजह से कन्वेंशनल मिसाइल डिफेंस सिस्टम के लिए एक बड़ा चैलेंज है। Sarmat का ग्रेटर रेंज उसे पोल्स के ऊपर फ्लाई करने के लिए इनेबल करता है, जिससे उसे ट्रैक करना बहुत कठिन हो जाता है। रशिया का क्लेम है कि इसके पेलोड में एंटी बैलिस्टिक मिसाइल्स के काउंटर मेजर्स भी इंक्लूडेड हैं, जो उसे एक अनस्टॉपेबल ऑब्जेक्ट बना देते हैं। रिपोर्ट्स के अनुसार हाल ही पैसिफिक ओशन में यू एस ए ने अपने air launch rapid response weapon A G M one eight three A की टेस्टिंग की, जो फेल हो गई। मार्च सेवन से ज़्यादा स्पीड के साथ ये मिसाइल सिस्टम यू एस का पहला हाइपरसोनिक सिस्टम होने वाला था। जुलाई अट्ठाईस को किए गए इस टेस्ट में रॉकेट इंजन इग्नाइट नहीं हो पाया, जिसका कारण यू एस एयरफोर्स अब भी पता लगा रहा है। यू एस का टारगेट इस मिसाइल को ट्वेंटी ट्वेंटी टू के फिस्कल ईयर एंड तक प्रोडक्शन में लाना था, जो अब कठिन दिख रहा है। अगस्त ट्वेंटी एटीन में यू एस एयरफोर्स ने एयर लॉन्च्ड हाइपरसोनिक वेपन के लिए लॉकहीड मार्टिन को चार सौ अस्सी मिलियन डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट असाइन किया था। अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी वन से यू एस ए इन मिसाइल्स की लगातार टेस्टिंग कर रहा है, जिसमें बार बार उसे नाकामी ही हाथ लग रही है। यू एस एयरफोर्स के ब्रिगेडियर जनरल हेथ कॉलिंस इस बात को एक्नॉलेज करते हैं कि लॉकहीड मार्टिन द्वारा बनाई गई इन मिसाइल्स में टेस्टिंग के दौरान कई प्रॉब्लम्स दिखे, जहां एक तरफ यू एस एयरफोर्स ने twenty twenty two financial year में एक सौ इकसठ मिलियन डॉलर की लागत से अपने पहले hypersonic weapon twelve A G M one eight three A procure करने की प्लानिंग कर रही है, वहीं दूसरी तरफ हाउस अप्रोप्रिएशंस कमेटी इस प्रोजेक्ट की टेक्निकल इश्यूज को देखते हुए एक्सपेंडिचर से चौवालीस मिलियन डॉलर कट करने के प्लान में है। यदि बजट में रिडक्शन होता है तो यू एस एयरफोर्स twenty twenty two तक बारह की जगह सिर्फ आठ मिसाइल्स ही एक्वायर कर पाएगी। दोस्तों, यदि आई सी बी एम्स के डोमेन में इंडिया की बात करें तो इंडिया आज दुनिया के एट नेशंस में से एक है जो आई सी बी एम्स प्रोसेस करते हैं। इंडिया की अग्नि मिसाइल सीरीज का अग्नि फाइव एक nuclear capable intercontinental ballistic missile है। seventeen metre tall three stage solid fuel ये मिसाइल फाइव थाउजेंड किलोमीटर से five thousand eight hundred kilometre range तक one point five ton payload deliver करने में सक्षम है। अग्नि मिसाइल्स का development integrated missile development programme यानी आई जी एम डी पी के तहत किया गया है। मिसाइल्स टेक्नोलॉजी में सेल्फ सफिशिएंसी की इंपॉर्टेंस को समझते हुए ये programme doctor A P J Abdul Kalam ji ने कंसीव किया था, जिसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नाइनटीन एटी थ्री में अप्रूवल दे दी थी। इस प्रोग्राम के अंडर फाइव मिसाइल्स को डेवलप किया गया है, जिसे एब्रीविएशन फॉर्म में पटना कहा गया है, जिसका मतलब है पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश। अलग अलग कैपेबिलिटीज़ और फीचर्स वाली इन मिसाइल्स ने इंडिया की मिसाइल टेक्नोलॉजी को सेल्फ सफिशिएंट बनाने में अहम भूमिका निभाई है।
अग्नि फाइव के सक्सेसफुल इंडक्शन के बाद भारत आज एम I R V यानी कि multiple independent re entry vehicle technology develop करने के प्रयास में है, जिसे इंडिया के मिनिमम न्यूक्लियर डिटरेंस पॉलिसी का सॉल्यूशन बताया गया है। दोस्तों, चाइना के longest range I C B M missile Dongfeng five A है, जिसकी रेंज थर्टीन थाउजेंड किलोमीटर तक है। फ्रांस का एम फिफ्टी वन, जिसे टू थाउजेंड टेन में इंडक्ट किया गया था, highest capability I C B M है। एट थाउजेंड से टेन थाउजेंड किलोमीटर तक स्ट्राइक रेंज ऑफर करते हुए ये missile six independent M I R Vs भी कैरी कर सकता है। इस मिसाइल का एक improved version new nuclear warheads के साथ ट्वेंटी फिफ्टीन में कमीशन किया गया था। आई सी बी एम्स की लिस्ट में इसराइल का जेरिको थ्री भी शामिल है, जिसकी रेंज forty eight hundred to sixty five hundred kilometre तक है। इस मिसाइल को single seven fifty kilogram nuclear warhead या टू से three low yield M I R V से इक्विप किया जा सकता है। वहीं बात करें पाकिस्तान की, तो उसके पास शाहीन थ्री नाम की लॉन्ग रेंज मिसाइल है। पाकिस्तान के क्लेम के अनुसार ये मिसाइल twenty seven hundred fifty kilometre तक का रेंज ऑफर करती है। दोस्तों, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स की ये एक ऐसी रेस है जिसका कोई अंत नहीं है। आज के न्यूक्लियर पावर्ड वर्ल्ड में इन मिसाइल्स के यूज़ होने की संभावनाएं बहुत कम है। इन मिसाइल्स को डेवलप करने का एक्चुअल पर्पस अटैक नहीं बल्कि डिटेरेंस है। दोस्तों, यू एस मिसाइल्स डेवलपमेंट के लिए ये एक टफ फेज है। इस समय जब यू एस के राइवल्स चाइना और रशिया हाइपरसोनिक मिसाइल्स की डोमेन में बड़े कदम उठा रहे हैं, यू एस मिलिट्री अपनी हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी से जूझती हुई नजर आ रही है। लॉन्ग रन में यू एस के मिसाइल प्रोग्राम पे इन फेलियर्स का क्या असर पड़ेगा ये तो वक्त ही बताएगा। पर वहीं दूसरी तरफ एक के बाद एक सक्सेसफुल टेस्टिंग के साथ रशिया ने इस गेम को अपनी ओर टिल्ट कर लिया है। वर्ल्ड के दूसरे पावर्स भी आज अपनी कैपेबिलिटीज़ को एक्सपेंड करने के प्रयास में लगे हुए हैं। दोस्तों, रशिया के इस इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल के ऊपर आपका क्या ओपिनियन है और क्या आपको लगता है कि इंडिया को इस पर्टिकुलर फील्ड में और भी ज़्यादा एक्सपेंशन की ज़रूरत है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।